Presence. You are seeking the pieces of me, but I have a life to live. ये कलम ही आपकी बुनियाद है और अपना टैलेंट जो है उसको एक्सप्रेस करो, ना कि उसको हिडन रखो। थर्स्ट फॉर नॉलेज वो मैंने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में लिखी थी, तो वो मैगज़ीन में पब्लिश की गई तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई थी। फिर उसके बाद मैंने बाकी राइटिंग स्टार्ट की।
Good Morning Kashmir में आप सबका खैर मकदम। नाज़रीन, आज हम आपको एक ऐसी लड़की से रूबरू कराएंगे जो कि साउथ कश्मीर से ताल्लुक़ रखती है और उन्होंने काफ़ी कम उम्र से ही अ, लिखना शुरू किया, क्योंकि उनका कहने के मुताबिक उनको जो है बचपन से ही लिखने का काफ़ी ज़्यादा शौक़ था। फिर 19 साल की उम्र से उन्होंने लिखना शुरू किया और आज जो है उनके हाथ में एक किताब है जो उन्होंने खुद लिखी है। सीधे इनसे बात करते हैं और जानते हैं मज़ीद इस किताब के बारे में और साथ ही साथ किस चीज़ ने उनको इंस्पायर किया ये किताब लिखने के लिए।
मेरा नाम Aneeqah Hidayat है।
तो कहाँ से हैं आप?
मैं वेस्ट बटपोरा Kulgam से हूँ।
तो कब से लिखने का शौक़ था और क्या-क्या पहले-पहले लिखना पसंद था आपको?
मुझे लिखना बहुत पसंद था, तो 19 साल की उम्र में मैंने पहले स्टार्ट किया लिखना। उसके बाद मेरी ये बुक कंप्लीट हो गई जिसका नाम है The Girl with Wings। तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि मेरी एक बुक, पहली बुक पब्लिश हो गई। इस बुक का टाइटल जो है The Girl with Wings, it means fight to fly with courage and bravery. एक इंसान को अपनी लाइफ में बहुत सारी मुश्किलें आती है तो उनको फेस कैसे करे, उसी को मैंने in the form of articles, in the form of poems and in the form of stories लिखा है। बुक में तीन पोर्शन लिखे हैं। फर्स्ट पोर्शन इसका है शॉर्ट स्टोरीज़, जिनमें मैंने अपनी लाइफ जर्नी भी मेंशन की है और एक इंसान की personal development and behavioural pattern with others उस वो भी मेंशन किया। और दूसरा पार्ट है पोइम्स, उनमें मैंने किया प्यार मोहब्बत, आपस में कैसे लोग एक दूसरे के साथ प्यार से पेश आते हैं और एक इंसान की दिली ख्वाहिश क्या होती है, इनर फीलिंग्स क्या होती है और हिडन टैलेंट्स, उसी को मैंने मेंशन किया in the form of poems. और आर्टिकल्स में मैंने लिखा जो भी सोशल इवल्स है, सुसाइडल आइडिएशंस है, about the girl education and बहुत सारी चीज़ें ऐसी है कि जिनको जिनसे इंसान, जैसे कि फियर ऑफ फेलियर है कि इंसान की ज़िंदगी में कभी कोई ठोकर आती है तो वो हार मान जाता है, तो उसी को मैंने लिखा कि हार नहीं माननी चाहिए। और भी बहुत सारी चीज़ें लिखी है जैसे कि post marriage hiccups in the form of articles मैंने लिखी। यही कंटेंट है कि आजकल जो देखने में आ रहे हैं सोशल इवल्स ज़्यादा आ रहे हैं, तो इसी वजह से मैं मैं भी मोटिवेट हुई कि मैं भी लिखूँ, इसी पे लिखूँ ताकि लोगों में एक अवेयरनेस क्रिएट हो जाए और वो भी इस पेन को एक पॉजिटिव वे में यूज़ करे और इन गलत कामों से बाज आ जाए। थर्स्ट फॉर नॉलेज वो मैंने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में लिखी थी, तो वो मैगज़ीन में पब्लिश की गई तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई थी। फिर उसके बाद मैंने बाकी राइटिंग स्टार्ट की। मुश्किलात का सामना थोड़ा ही करना पड़ा क्योंकि मैं मेरी राइटिंग जो है मेरी हॉबी है, पार्ट टाइम में ही लिख रही हूँ।
तो अपनी स्टडीज़ भी कंटिन्यू करनी थी, इसलिए पार्ट टाइम में ही सारा कुछ लिखा, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी। मैंने जब अपना सारा कंटेंट समराइज़ किया, उसके बाद एक बुक बना ली, तो फिर इस बुक को वेथ पब्लिशिंग हाउस उन्होंने ही पब्लिश किया और उन्होंने मुझे हेल्प किया कि इसको भी मतलब अमेज़ोन पे लाने में, और बहुत ज़्यादा उन्होंने गाइड भी किया इसके रिलेटेड कि कैसे आप बुक को शेप दोगे, कैसे आप इसका कंटेंट में शेप दोगे और कैसे इस बुक में एक डिज़ाइनिंग आ जाती है। इंटरेस्ट है कि बहुत ज़्यादा बुक्स लिखूँ, मैं बहुत बड़ी ऑथर भी बनना चाहती हूँ पार्ट टाइम में, क्योंकि राइटिंग मेरी पार्ट टाइम हॉबी है, तो मैं बहुत सारी बुक्स लिखना चाहती हूँ। ये मेरी फ़र्स्ट बुक है, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और आइंदा भी बहुत सारी बुक्स लिखती। अपनी ज़िंदगी जैसे कि बचपन से मतलब बड़े होने तक, एडल्ट एज तक आने में कितनी स्टेजेस होती है और इंसान को क्या क्या सहना पड़ता है और कौन कौन सी डेवलपमेंट होती है एक इंसान में, वो सारा कुछ लिखा। और भी जो भी कोई प्रॉब्लम आती है लाइफ में, तो लाइफ के साथ कैसे स्ट्रगल करे और कैसे ब्रेव बने, कैसे स्ट्रांग बने, ये सब कुछ मैंने इसमें मेंशन किया। मेरी मैसेज यही है तमाम लोगों से कि और जो भी जिनको भी लिखने का शौक़ है, इस पेन को एक पॉजिटिव वे में यूज़ करो, ताकि इससे सिर्फ आप नहीं बल्कि पूरी दुनिया बदल सकती है, क्योंकि ये एक कलम है जिसको अल्लाह ताला ने बहुत सी रहमत से नवाजा है। ये कलम जो है आपको भी बदल सकता है और पूरी दुनिया को बदल सकता है। ये कलम ही आपकी बुनियाद है और अपना टैलेंट जो है उसको एक्सप्रेस करो, ना कि उसको हिडन रखो, क्योंकि एक्सप्रेस करने से सबको पता चल जाएगा कि आप में कितनी हिम्मत है और आप कितने ब्रेव हो। जो भी कुछ लिखना चाहते हो तो उसको लिख लो, इस पेन को यूज़ करो।
तो ये स्टोरी थी Aneeqah Hidayat की, जिन्होंने काफ़ी कम उम्र से ही किताब लिखी जिसका नाम है The Girl with Wings। तो आगे भी आप तक ऐसी ही स्टोरीज़, इंस्पिरेशनल स्टोरीज़ पहुंचाते रहेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। मैं ज़रका शफ़ी, कैमरा पर्सन Mufeed Hilal के साथ।